नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Pawan Pratap, YouTube channel total power solution पे। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा टेक्निकल नहीं है, बिल्कुल बेसिक सा इसके अंदर लॉजिक है, बेसिक सा पॉइंट है, लेकिन फिर भी मैं अपलोड कर रहा हूं, शायद मेरे किसी दोस्त को ये काम आ जाए। दोस्तों, अभी मेरे हाथ में जो आपको दिखाई दे रहा है ये आपका fan Regulator है, लेकिन ये ओल्ड ट्रेडिशनल हमारा जो पुराने वाला Regulator था फैन का, वो वाला है। दोस्तों, अगर मेरे किसी भाई के घर में अभी भी ये ओल्ड और ट्रेडिशनल fan Regulator लगा हुआ है तो उसको चेंज कर दें और नए वाला जो आपका triac बेस्ड आता है, जिसके अंदर triac यूज किया जाता है फायरिंग के लिए, उसको आप यूज करें, क्योंकि दोस्तों नए वाला जो triac बेस्ड है वो आपका स्पीड कम करने से आपकी इलेक्ट्रिसिटी यानी कि बिजली की बचत करता है। और ये पुराने वाला जो है इसकी स्पीड को अगर आप कम करेंगे, यानी कि इसकी मदद से अगर आप स्पीड कम करेंगे फैन की, तो उससे दोस्तों फैन की स्पीड तो कम हो जाती है, लेकिन आपकी बिजली की बचत यानी कि इलेक्ट्रिसिटी के अंदर कोई भी सेविंग यहाँ पे नहीं होती है। इसके लॉजिक को समझते हैं, उसके बाद प्रैक्टिकली इसको क्लैम्प मीटर से चेक भी करने की यहाँ पे कोशिश करेंगे। मेरे पास यहाँ पे क्लैम्प मीटर है दोस्तों, क्योंकि मेरे पास ये खराब है, देखिए यहाँ पे इसका Resistance ये बर्नट है, यहाँ पे Resistance ओपन हो गया है, तो ये पर्टिकुलर किसी स्पीड पे काम नहीं करेगा। हो सकता है सीरीज ओपन होने से ये किसी भी स्पीड पे ये काम भी ना करे। तो दोस्तों, इसमें क्या होता था कि हमारे जो फैन की स्पीड होती थी वो एक से लेके पांच तक होती थी। इसमें चार Resistance हैं, देखिए मैं आपको दिखा देता हूं। Resistance वन, एक Resistance यहाँ पे है, दो, तीसरा Resistance इन दो पॉइंट पे है और चौथा Resistance इन दो पॉइंट पे है। आजकल जो हमारे एसएमटी में Resistance की अरे आती है, तो उसी तरीके से इस ये भी अरे है जिसके अंदर एक के अंदर ही दो Resistance हैं। दो Resistance की यहाँ पे टेपिंग निकली हुई है, तो Resistance की अरे जैसे होती है उस तरीके से ये Resistance है। तो दोस्तों, एक से लेके चार तक जब हम स्पीड को करते थे तो इसमें Resistance का रोल होता था, यानी कि Resistance फैन की सीरीज में यहाँ पे आते थे, जिसकी वजह से फैन की स्पीड कम होती थी। लेकिन नंबर पांच पे जैसे ही हम फैन के Regulator को करते तो हमारा न्यूट्रल और फेस डायरेक्ट आपके फैन को मिल जाता, जिससे आपका फैन की स्पीड मैक्सिमम होती थी। दोस्तों, क्योंकि ये आपका जैसे ये नोब है उससे हम स्पीड कम ज्यादा करते हैं, एक पे जब हम करते हैं दोस्तों तो स्पीड सबसे कम होती है, तो इसका मतलब Resistance सारा जो टोटल चारों Resistance हैं वो आपके सीरीज में होते थे, जिसकी वजह से आपका फैन को पूरी वोल्टेज नहीं मिलती थी। ज्यादातर जो वोल्टेज थी इस Resistance के अक्रॉस यहाँ पे ड्रॉप हो जाती थी।
क्योंकि दोस्तों Resistance के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप हो गई, फैन को वोल्टेज कम मिली, इसलिए फैन कम चलता था। लेकिन क्योंकि ये सीरीज में है तो यहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप होने की वजह से और इसके अंदर से करंट फ्लो होने की वजह से यहाँ पे पावर लॉस होता था। इसीलिए ये Resistance दोस्तों मोटी होती थी, इनकी वाटेज भी ज्यादा होती थी, क्योंकि जितनी वाटेज आपकी फैन को नहीं मिलती दोस्तों, वो वाटेज आपकी यहाँ पे हीट के रूप में लॉस्ट होती थी, हीट के रूप में यहाँ पे डेसिपेट होती थी। दोस्तों होता क्या था कि जैसे हमारा फैन जो है एक नंबर पे हम चलाते थे तो चारों Resistance जो हैं सीरीज में फैन के कनेक्ट होती थी, जिससे फैन की स्पीड कम होती थी, क्योंकि ज्यादातर वोल्टेज आपकी इन Resistance पे ड्रॉप होती थी। जैसे फैन की स्पीड दो पे करते थे दोस्तों तो एक Resistance बाईपास हो जाता था, यानी कि आपकी तीन Resistance अभी भी सीरीज में कनेक्ट होती थी। जैसे स्पीड तीन करते थे तो दो Resistance और चार पे करते ही दोस्तों सिर्फ एक Resistance आपकी सीरीज में रह जाती थी, जिसकी वजह से आपके फैंस की स्पीड जो है धीरे धीरे बढ़ना स्टार्ट हो जाती थी, क्योंकि वोल्टेज ड्रॉप अब सिर्फ एक Resistance के अक्रॉस ही होता था, बाकी वोल्टेज आपके फैन को मिलती थी, जिससे फैन आपका तेज चलता था। पांच पे करते ही दोस्तों कोई भी Resistance सीरीज में कनेक्ट नहीं होता था, न्यूट्रल फेस डायरेक्ट आपके फैन को मिलता था, जिससे फैन मैक्सिमम स्पीड पे चलता था। और दोस्तों इसमें एक ड्राबैक और था कि अगर आप हमेशा उसको तीन पे या चार पे लगाएंगे, मान लीजिए चार पे मैंने इसको हमेशा यूज किया तो सिर्फ एक Resistance हमेशा हीट रहती, बाकी तीन Resistance का कोई रोल नहीं था, तो वो Resistance हमेशा ठंडी रहेंगी। और वो एक Resistance जो कि चार पे करने से सीरीज में रहती थी, वो Resistance हमेशा गर्म रहती थी और पर्टिकुलर वो Resistance का सेक्शन वहां पे गर्म होकर खराब हो जाता था। ये देखिए, कोई एक सेक्शन जिस पे, जिस नंबर पे हम ज्यादा रखेंगे, चार पे रखेंगे तो एक Resistance, तीन पे रखेंगे तो दो Resistance सीरीज में कनेक्ट होती थी, तो इसलिए वो गर्म होके हीट होके यहाँ पे खराब हो जाती थी। और दोस्तों क्योंकि Resistance के ऊपर वोल्टेज ड्रॉप होता था और पावर लॉस यहाँ पे ज्यादा होता था, इसलिए Resistance की वाटेज भी ज्यादा होती थी और ये ज्यादा हीट ना हो इसके लिए यहाँ पे कुछ मेटल की स्ट्रिप भी लगाई जाती थी जो कि हीट सिंक का काम करती थी। और ज्यादा गर्म होने की वजह से इसका जो प्लास्टिक का एनक्लोजर था वो ना जल जाए, और कई बार वो जल भी जाता था, ऐसे केसेस भी आते थे। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर पुराने वाला ट्रेडिशनल ओल्ड अगर आपके पास fan Regulator है तो उसको यूज ना करें, क्योंकि उससे बिजली की सेविंग बिल्कुल नहीं होती है। जितनी वाट आपके फैन को कम मिलती है उतनी वाट यहाँ पे Resistance पे ड्रॉप हो जाती है, यानी कि आपके मीटर से जो बिजली की खपत और कंजप्शन है वो उतनी ही चलती रहती है जितनी आपकी एक पे, दो पे या पांच पे चलती है।
दोस्तों, अब हमारे पास जो दूसरा आता है, जिसको मैं इमेज में आप लोगों को दिखा रहा हूँ, ट्रैक वाला Regulator, उसको मैं क्या करूँगा, यहाँ पे चेक करूँगा, मेरे पास वही लगा हुआ है। पहले मैं एक पे उसको ऑन करूँगा, फिर दो पे, फिर तीन पे, ऐसे करके मैं उसकी स्पीड बढ़ाता जाऊँगा। और आप लोग इस क्लैम्प मीटर पे एम्पेयर देखते रहें। एसी एम्पेयर चेक करेंगे तो हमें इतनी अच्छे तरीके से रीडिंग नहीं आएगी, क्योंकि वो 230 वोल्ट पे या 240 वोल्ट पे हम चेक करेंगे तो करंट के अंदर वेरिएशन कम आएगी। मैं इन्वर्टर को बैकअप मोड पे ऑन कर लेता हूँ, ताकि आपके इन्वर्टर से ही, यानी कि बैटरी से ही आपका वो फैन चले, क्योंकि बैटरी से जो फैन चलेगा तो यहाँ पे 12 वोल्ट पे वो करंट लेगा। तो अगर 100 वाट का अगर आपका फैन है, क्योंकि मेरे पास पुराना फैन है तो ये 100 वाट का है, तो ये 8 पॉइंट कुछ एम्पेयर यहाँ पे लेगा फुल स्पीड पे अगर हम इसको कर देंगे। और जैसे जैसे कम करेंगे तो आपका यहाँ पे डीसी से एम्पेयर कम लेना ये स्टार्ट कर देगा। दोस्तों, इन्वर्टर को मैंने बैकअप मोड पे कर दिया है ताकि फैन को हम चलाएँ तो वो फैन का जो करंट है वो बैटरी से चले, बाईपास ये इन्वर्टर ना रहे, ताकि हम आसानी से इसकी कंजप्शन को यहाँ पे मेजर कर सकें डीसी एम्पेयर को। फैन हमारा अभी ऑफ है दोस्तों, सिर्फ कुछ एलईडीज हमारी नौ नौ वाट की दो तीन यहाँ पे ग्लो हो रही हैं। डीसी एम्पेयर पे मैंने कर लिया है क्लैम्प मीटर को, और दोस्तों इसका जीरो यहाँ पे मैंने कर दिया है सेट। अब ये मेरे पास बैटरी की पॉजिटिव वायर है, इस पे मैं क्लैम्प मीटर को लगा देता हूं। दोस्तों आपको ये जो एम्पेयर दिखाई दे रहा है यहाँ पे 3.3, ये इन्वर्टर का नो लोड करंट प्लस दो हमारी दो तीन एलईडीज हैं उनका ये करंट है। तो 3.2 3.3 एम्पेयर जो है ये आपका अभी हम नोट कर लेते हैं। अभी मैं फैन को एक एक करके उसकी स्पीड बढ़ाता जाऊंगा। अभी फैन ऑफ है हमारा, और उसके बाद हम इसके एम्पेयर को यहाँ पे नोट डाउन करेंगे। दोस्तों फैन को मैंने ऑन कर दिया है, 3.3 से ये 4.2, लगभग एक एम्पेयर बैटरी से इसने करंट ड्रॉ करना स्टार्ट कर दिया है। दोस्तों चार तक इसकी स्पीड है मेरे पास जो Regulator है इसकी। अभी मैंने फैन की स्पीड और बढ़ा दी है दोस्तों, लेकिन इसमें फैन की स्पीड पे भी कम फर्क पड़ा है और एम्पेयर पे भी कम है। ये देखिए दोस्तों, मैंने अभी स्पीड और बढ़ा दी है तो ये 6.2 एम्पेयर अभी बैटरी से करंट ड्रॉ कर रहा है। और दोस्तों अभी मैंने फैन की स्पीड जो है मैक्सिमम कर दी है यहाँ पे। तो मैक्सिमम करने के बाद जो है अभी ये बैटरी से जो करंट ड्रॉ कर रहा है दोस्तों 12.6, यानी कि मोटा मोटा ये 9 एम्पेयर के आसपास जो है बैटरी से करंट अभी ड्रॉ कर रहा है दोस्तों।
अब मैं इसकी स्पीड कम करता जाऊँगा तो इसकी करंट की कंजप्शन भी कम होती जाएगी। स्पीड कम कर दी मैंने, स्पीड और कम कर दी मैंने, और ये हमारी स्पीड जो है एक पे है। यानी कि दोस्तों जो हमारा triac बेस्ड है, लेटेस्ट वाला जो fan Regulator है, उसको हम यूज करके अगर हमारे फैन की स्पीड कम करेंगे तो हमारी इलेक्ट्रिसिटी भी सेव होती है। क्योंकि दोस्तों वो उसका जो ऑन टाइम ऑफ टाइम होता है, यानी कि अगर वो कंट्रोल करता है एसी को तो उसका ऑफ टाइम बढ़ जाता है, तो उस केस में वो सप्लाई आगे करता ही नहीं है, तो लॉसेज नहीं होते हैं उसमें या नेग्लिजिबल होते हैं, बिल्कुल ना के बराबर। वो उसके कंपोनेंट के अपने जो लॉसेज होते हैं, कंडक्शन लॉसेज और स्विचिंग लॉसेज, वो लॉसेज होते हैं, बाकी बहुत ज्यादा पावर लॉस नहीं होता है। तो ये वाले आप Regulator यूज करें अपने फैन के लिए। अगर आपने अभी भी कोई यूज किया है पुराने वाला ट्रेडिशनल तो उसको निकाल दें और नए वाले जो triac बेस्ड हैं उनको यूज करें, वो आपकी इलेक्ट्रिसिटी बचाते हैं। पुराने वाले जो थे वो फैन की स्पीड कम करते थे लेकिन इलेक्ट्रिसिटी नहीं बचाते थे। और दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें ताकि नई वीडियोज की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और दोस्तों हमारा जो नया चैनल है टोटल हेल्थ एंड लॉजिक, उस चैनल को भी आप सर्च कर लें या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन पे जाके लिंक को क्लिक करके उस चैनल पे जाके उस चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि हेल्थ से रिलेटेड और लॉजिकल वीडियोज की नोटिफिकेशन भी आप लोगों को मिलती रहे।